Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Study together with Ratika. आज के वीडियो में we are going to start class 7 chapter number 6, that is physical and chemical changes. तो physical and chemical changes को समझने से पहले it is very much important कि आप समझें कि चेंज किसको कहते हैं, ठीक है। तो देखिए what is a change. कोई भी सब्सटेंस, फॉर एग्जांपल यहाँ पे ये एक सब्सटेंस है, ये सब्सटेंस जब अपने ओरिजिनल फॉर्म से थोड़ा सा भी अलग दिखता है, उसमें कुछ भी मॉडिफिकेशन होती है और ये अपने ओरिजिनल स्टेट से या ओरिजिनल जो भी इसका physical अपीयरेंस है इससे थोड़ा सा भी अगर वो अलग दिखाई देता है तो इसका मतलब उसमें चेंज आया है, है ना। तो आप ये कह सकते हैं कि जब कोई एक सब्सटेंस अपने ओरिजिनल फॉर्म से थोड़ा सा भी अलग हो जाता है, उसका जो नया फॉर्म आया है वो ओरिजिनल फॉर्म से थोड़ा सा भी अलग है, तो हम कहेंगे that a change has taken place. इसको हम नॉर्मल सेंस में अगर बात करें तो देखिए वाटर यू हैव टेकन, उसमें थोड़ा सा शुगर ऐड कर दीजिए। वाटर का अपना टेस्ट अलग होता है, जब उसमें हम शुगर ऐड कर देते हैं तो उसका टेस्ट अलग हो जाता है, तो कुछ तो उसमें चेंज आया है, है ना। तो इसी को हम चेंज कहते हैं जब कोई सब्सटेंस अपने ओरिजिनल फॉर्म से थोड़ा सा भी अलग हो जाता है। अब ये दो टाइप के होते हैं, एक तो है physical change, एक होता है chemical change. हम पहले देखेंगे कि व्हाट इज़ physical change. देखिए कोई भी चेंज जिसमें आ, कोई भी सब्सटेंस के physical अपीयरेंस में कुछ बदलाव आया है, physical अपीयरेंस मतलब कोई चीज़ कैसी आपको दिखाई देती है उसको उसका physical अपीयरेंस कहते हैं। जैसे कि किसी चीज़ का शेप, कलर, साइज़, उसका स्टेट, मतलब वो सॉलिड है, लिक्विड है, तो ये सारी जो चीज़ें हैं अगर इन सब चीज़ों में कुछ चेंज आया है इसका मतलब वो physical change कहलाता है। Physical change में ये भी इम्पॉर्टेंट है कि कोई नया सब्सटेंस नहीं बनता है, ठीक है, no new substance is form, ये चीज़ हमें थोड़ा सा ध्यान में रखना पड़ेगा। अब physical change के हम कुछ examples देख लेते हैं। फॉर एग्जांपल आप देखें कि एक रबर बैंड आपने ले लिया है, इसको जब आप स्ट्रेच करेंगे मतलब खींचेंगे तो उसके physical अपीयरेंस में चेंज आएगा। जैसे कि पहले वो थोड़ा सा थिक था, अब जैसे स्ट्रेच करेंगे थोड़ा सा थिन हो जाएगा, मतलब थोड़ा सा पतला हो जाएगा, ठीक है। स्ट्रेच करने के बाद उसकी लेंथ इंक्रीज हो जाएगी, साइज़ में डिफरेंस आ जाएगा। तो सिर्फ यहीं पे जो डिफरेंसेस हमें दिखाई दे रहे हैं ये है physical change. उसमें कोई नया सब्सटेंस नहीं बन रहा है, जस्ट उसका अपीयरेंस डिफरेंट हो गया है। जैसे ही आपने रबर बैंड को रिलीज़ किया वो दोबारा अपने ही शेप में, अपने ही साइज़ में आ जाएगा। इसका मतलब ये एक physical change है, ठीक है। तो सबसे पहले है activity 6.1, cut a piece of paper in 4 square pieces. ये एक पेपर है, ठीक है, इसको आप छोटे छोटे पीसेस में डिवाइड करें। सबसे पहले ये पूरा एक बड़ा सा पेपर था, इसको आपने चार अलग अलग पीसेस में डिवाइड कर दिए हैं। अब एक पीस को भी हमने चार पीस में डिवाइड किए हैं। When you compare this one with this one, तो हमको समझ में आया है कि इसका साइज़ में डिफरेंस आ गया है, है ना। कोई नया सब्सटेंस नहीं बना है। दैट इज़ वाई इस टाइप के चेंज को हम कहेंगे Physical change. और हम एग्जाम्पल कुछ देखते हैं, कुछ एक्टिविटीज़ देखते हैं। Collect the chalk dust lying on the floor near the chalk board in your classroom. जैसे हम क्लासरूम में टीचर्स लिखते हैं चौक से, तो चौक के पाउडर नीचे गिरते रहते हैं। उन सबको अगर आप कलेक्ट कर लें और उसमें थोड़ा सा आप वाटर ऐड करें, ठीक है, जिसको थोड़ी देर के लिए अगर हम छोड़ देंगे तो वो ड्राई हो जाएगा। अब ये ड्राई होने के बाद इसी को हम अगर लिखने के लिए यूज़ करें तो वो दोबारा हम लिखने का काम कर सकते हैं, ठीक है। तो ये क्यों हुआ है? क्योंकि ये एक Physical change था, सिर्फ उसके अपीयरेंस में डिफरेंस आया है, कोई नया सब्सटेंस यहाँ पर नहीं बना है, ठीक है। आओ Activity 6.3 एक्टिविटी में क्या करना है, कुछ हमने आइस के पीसेस ले लिए हैं, ठीक है, और उसको हम एक टम्बलर में या कुछ एक ग्लास में रख देंगे। उसको थोड़ी देर के लिए मेल्ट करना स्टार्ट करें, चाहे आप हीट करें या उसको हम नेचुरली मेल्ट होने दें। तो क्या होगा, वाटर होगा और साथ में उसमें आइस होगा। इसको अगर हम दोबारा फ्रीज़र के अंदर रख दें तो क्या होगा, पूरा का पूरा ये जम के एक आइस बन जाएगा। तो आइस से पहले ये चेंज हुआ वाटर में और उसके बाद वाटर से दोबारा चेंज हुआ आइस में। तो क्या कोई नया सब्सटेंस बना है? कोई नया सब्सटेंस नहीं बना है, आइस था, अभी भी आइस ही मिला है। इसी को हम क्या कहते हैं, Physical change कहते हैं। तो आई होप आप लोगों को Physical change का मीनिंग अब समझ में आ गया होगा। तो Physical change में आप डिफाइन कर सकते हैं a change in which a substance undergoes a change in its physical properties. और Physical प्रॉपर्टीज़ को आप लिख दें कि जैसे उसका साइज़ है, शेप है, कलर है, ये सारी चीज़ें Physical प्रॉपर्टीज़ में आती है, ठीक है। इसमें कोई भी नया सब्सटेंस का फॉर्मेशन नहीं होता है। अब ये जो Physical चेंजेस होते हैं ये रिवर्सिबल भी होते हैं और इरिवर्सिबल भी होते हैं। मतलब जो भी सब्सटेंस हमारा नया बना है उससे हम फॉर्मर जो पहला सब्सटेंस था, ओरिजिनल सब्सटेंस था, वो बना भी सकते हैं और नहीं भी बना सकते हैं, लेकिन दोनों ही Physical में ही आएंगे, ठीक है। इनके भी मैं एग्जाम्पल आगे आपको दूंगी। अब नेक्स्ट हम देखते हैं what is a chemical change. तो देखिए, कोई भी चेंज जिसमें कोई भी केमिकल का इन्वॉल्वमेंट हो, कहीं पर केमिकल रिएक्शंस हो रहे हो, तो उस चेंज को हम कहेंगे Chemical change. एंड सेकेंडली इसमें एक नया सब्सटेंस का फॉर्मेशन होता है। इसका बेस्ट एग्जाम्पल ये होगा, जैसे कि ये आयरन का एक सब्सटेंस है, कोई एक ब्लॉक है, आप देखते हैं आपके घर में लोहा रखा होता है, उसमें मॉइस्चर की वजह से ऑक्सीजन जैसे एयर उसमें लग रही है तो उसकी वजह से उसमें जंग की एक लेयर चढ़ जाती है, जिसको हम कहते हैं आयरन ऑक्साइड या फेरिक ऑक्साइड। तो इसी को हम कहते हैं जंग लगना या रस्टिंग होना। और ये एक केमिकल प्रोसेस है, Chemical change है, क्योंकि इसमें केमिकल रिएक्शंस का इन्वॉल्वमेंट है, ठीक है।
इसको छोड़ के अगर आप देखें, हम जो खाना खा रहे हैं, जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में ही एग्जांपल दिया था, हम जो खाना खा रहे हैं उसका डाइजेशन होता है, that is also a chemical change, क्योंकि डाइजेशन में भी एक केमिकल रिएक्शन हो रहा है। हमारी बॉडी के अंदर बहुत सारे मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ हो रही हैं जो कि केमिकल चेंजेस होती हैं, ठीक है। और भी कुछ एग्जाम्पल्स हम देखते हैं यहाँ पर, जैसे कि मैग्नीशियम है, रिबन ऑफ मैग्नीशियम जो कि वाइट कलर का होता है। इसको जब हम हीट करना स्टार्ट करते हैं, देखिए यहाँ पर, तो जैसे ही हम इसको हीट करना स्टार्ट करेंगे तो इसमें से वाइट लाइट प्रोड्यूस हो रही है, ये आप देख पा रहे हैं, है ना। पूरा हीट होने के बाद इसमें से ऐश भी प्रोड्यूस होगा, ठीक है, ऐश भी प्रोड्यूस होगा और इसमें से वाइट लाइट भी प्रोड्यूस हो रही है। That is why a new substance is formed. अब ये जो नया सब्सटेंस हमारे पास आया है, ये this ash, this is known as magnesium oxide. ये कैसे बनता है, लेट्स सी दैट। देखिए, मैग्नीशियम जब ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करता है तो ये बन जाता है मैग्नीशियम ऑक्साइड, एम जी ओ, ठीक है। तो अब ये जो एम जी ओ है, इसको अगर हमने वाटर के साथ रिएक्ट किया, मतलब पानी के साथ हमने इसको रिएक्ट करवाया, तो इसमें हमको मिल जाएगा magnesium hydroxide, that is M G O H whole twice. तो अब ये जो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड हमारे पास आया है, इसको जब हम टेस्ट करेंगे with the help of litmus paper, red and blue litmus paper के साथ इसको अगर हम चेक करें, टेस्ट करें, तो हमें क्या पता चलेगा, क्योंकि इसमें ओ एच है तो ये एक बेस है, ठीक है, ये तो हमें पता है, लेकिन जो टेस्ट कर रहा है हो सकता है उसको नहीं पता है, तो वो कैसे इसको टेस्ट करेगा। हमें पता है A B R B R B. अगर हमने रेड लिटमस लिया है तो वो रेड लिटमस को ब्लू लिटमस में चेंज कर देगा जब भी हम उसको बेस के साथ रिएक्ट करवाएंगे। तो हम मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड को टेस्ट करने के लिए अगर रेड लिटमस लेते हैं तो वो ब्लू लिटमस में चेंज हो जाएगा। इसी से हमें पता चलता है कि हमारे पास अब जो सब्सटेंस आया है, ये जो एक्वा सॉल्यूशन है, वाटर में मिक्स हुआ है, ये एक बेस है, ठीक है। Now because a new substance is getting formed, that is why this change is a chemical change. और साथ में इतने सारे केमिकल रिएक्शंस हो रहे हैं, that is why also it is a chemical change. चलिए अब एक और एक्टिविटी देखते हैं, Activity 6.7। तो इस एक्टिविटी में हमें क्या करना है, we will take teaspoonful of copper sulphate, ये एक पाउडर होगा जो कि ब्लू विट्रियोल के नाम से भी जाना जाता है। इसको we will add into a beaker जिसमें ऑलरेडी हमने पानी ले लिया है, ठीक है। यहाँ पे ये डायग्राम है, वाटर हमने लिया है, उसमें हम कॉपर सल्फेट पाउडर ऐड करेंगे। तो ये जो सॉल्यूशन होगा now it will turn into blue colour, जैसे कि हमें दिखाई दे रहा है। हम इसमें से थोड़ा सा सॉल्यूशन एज अ कंट्रोल साइड में रख लेंगे इन अ टेस्ट ट्यूब या कहीं पर भी, वो जस्ट हमें चेक करने के लिए, ठीक है। अब इसमें हम एक नेल, या तो आयरन का नेल हो या ब्लेड हो, कुछ भी एक चीज़ जो कि आयरन की बनी हुई हो, वो हम इसके अंदर रख देंगे।
थोड़ा सा टाइम देने के बाद हमको पता चलेगा कि ये कलर पहले तो ब्लू था, now it has turn into green colour, ठीक है। और ये जो आयरन था, आयरन का आपने जो भी सब्सटेंस लिया था उसके आसपास क्या होगा, ब्राउनिश कलर की कोटिंग आ जाएगी। Now why this is happening, इसको हम देखते हैं एक बार। तो इस रिएक्शन में क्या हुआ होगा एक बार हम ये देखते हैं। हमारे पास copper सल्फेट फिलहाल आ गया है, ये जो ब्लू कलर का सॉल्यूशन है this is of copper sulphate. इसमें जब हमने आयरन ऐड किया, मतलब आयरन का कोई भी सब्सटेंस हमने ऐड किया है, तो इसमें एक रिएक्शन होगा जिसकी वजह से बन जाएगा यहाँ पर F E S O four that is iron sulphate, और copper यहाँ से अलग निकल जाएगा दैट इज़ सी यू। तो यहाँ पे जितनी भी चीज़ें, जो भी कलर में चेंजेस हमें दिखाई दे रहे हैं, सब कुछ यहीं से समझ में आ जाएगा। Copper सल्फेट स्टार्टिंग में हमने लिया that is blue in colour, इसमें हमने ऐड किया एक आयरन। क्योंकि इस रिएक्शन में आयरन सल्फेट निकल रहा है तो ये जो ग्रीन कलर हमें दिखाई दे रहा है ना, this is because of the formation of iron sulphate, जिसका कलर होता है ग्रीन। अब हमारे पास copper अलग निकल गया है, copper का मतलब रेडिश ब्राउन, ठीक है। तो मैंने आपको कहा था आयरन के ऊपर एक copper ब्राउन, मतलब रेडिश ब्राउन कलर की कोटिंग आ गई है, that is because of the production of this copper, ठीक है। तो यहीं पे हमें दिखाई दे रहा है कि ये जो केमिकल रिएक्शन हुआ है इसकी वजह से यहाँ पर एक chemical change आया है, ठीक है। चलिए अब देखते हैं Activity 6.8। इसमें we will take small amount of vinegar, जिसमें हम ऐड करेंगे बेकिंग सोडा। यहाँ पर साइड में आपको एक लिंक दिखाई देगी, अगर आप उसमें क्लिक करेंगे तो आपको ये रिएक्शन जो मैंने यहाँ पे बताया है आपको विनेगर और बेकिंग सोडा का, यहाँ से आपको एक शॉर्ट सा वीडियो दिखाई देगा जो कि मैंने बहुत पहले परफॉर्म किया था। In case you want to watch that तो आप यहाँ पर क्लिक करके वॉच कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं एक्टिविटी में क्या होगा। जब बेकिंग सोडा को हमने ऐड करवाया विनेगर के साथ, vinegar that is acetic acid. Acids and bases chapter में आपने पढ़ा है कि एसिड और बेस जब रिएक्ट करते हैं तो उसमें एक न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन होता है। तो यहाँ पे रिएक्शन में हमारे पास एक सब्सटेंस आएगा दैट इज़ कार्बन डाइऑक्साइड, ये एक गैस की फॉर्म में प्रोड्यूस होगी। जैसे ही हम बेकिंग सोडा में विनेगर को ऐड करेंगे तो एक हिस करके साउंड आएगा, मतलब एफोवेसेंस प्रोड्यूस होंगे, बहुत सारे बबल्स प्रोड्यूस होंगे, that is because of the production of carbon dioxide gas. अब इसी गैस को हमें अगर चेक करना है कि ये whether this is carbon dioxide या एनी अदर गैस, देखिए यहाँ पर एक्टिविटी है, ये बेकिंग सोडा एंड विनेगर वाला जो सॉल्यूशन था, इस गैस को यहाँ से जो भी गैस फॉर्म हो रही है, इस गैस को अगर हम पास करते हैं यहाँ पर लाइम वाटर में, तो ये लाइम वाटर मिल्की हो जाएगा थोड़ी सी देर में, ठीक है। नाउ बिकॉज ये हम रिएक्शंस कर क्यों रहे हैं, ये चीज़ प्रूव करने के लिए कि यहाँ पर एक केमिकल रिएक्शन हुआ है और इसमें से एक Chemical Change हुआ है और कोई एक नया सब्सटेंस का फॉर्मेशन हो रहा है। तो आई होप आप लोगों को ये physical and chemical changes समझ में आए होंगे। तो हम Chemical Changes को इस तरीके से डिफाइन कर सकते हैं, a change in which one or more new substances are formed is called a chemical change, जिसमें एक केमिकल रिएक्शन टेक्स प्लेस, ठीक है। इसके अगर हम नॉर्मल एग्जाम्पल देखें तो बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। जैसे मैंने आपको बताया था जो डाइजेशन होता है फूड का, that is a chemical change. कोई भी फ्रूट है वो जब राइप कर जाता है, पक जाता है, that is also a chemical change. Fermentation of grapes, grapes का फर्मेंटेशन होता है तो वो एक Chemical Change है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों में एक नया सब्सटेंस बन रहा है, कुछ एक Chemical Changes आ रहे हैं। तो Chemical Change में हम ये सारी चीज़ें देख सकते हैं, या तो उसमें हीट, लाइट इस टाइप की चीज़ें प्रोड्यूस हो, ठीक है, या उसमें से कुछ साउंड प्रोड्यूस हो, कुछ आवाज़ आए, ठीक है, या किसी नया स्मेल आप देखिए कि कोई नया स्मेल प्रोड्यूस हुआ है, कोई कलर में चेंज आया है, या कोई गैस नहीं बनी है। तो ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, ये Chemical Change को हमें शो करता है, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर कुछ और एग्जाम्पल्स हैं, जैसे कि जब फूड जो होता है, खाना होता है, वो सड़ जाता है तो उसमें से कुछ स्मेल आती है, तो ये एक Chemical Change है। अगर आपने एप्पल लिया है और एप्पल को बीच में से काट लिया है तो आप देखेंगे उसमें ब्राउन कलर का कोटिंग सा आ जाएगा, मतलब ब्राउन में वो चेंज हो जाएगा बिकॉज उसका ऑक्सीडेशन हो जाएगा। जो एप्पल है वो ऑक्सीडाइज हो जाएगा, इसलिए वो ब्राउन कलर में चेंज हो जाएगा। और ये क्या है, ये एक Chemical Change को शो करता है, ठीक है। Now let's see rusting of iron, मतलब लोहे के जो ऑब्जेक्ट्स होते हैं उनमें जंग लग जाता है, रस्टिंग हो जाती है। तो ये कैसे होती है, इस चीज़ को हम देखेंगे। देखिए, जब कोई आयरन का ऑब्जेक्ट ऐसे ही just it is lying in presence of air, तो क्या होता है, एयर का ऑक्सीजन उसको मिल रहा है और थोड़ा सा मॉइस्चर हमारे एटमॉस्फेयर में रहता ही है, मॉइस्चर का मतलब उसको वाटर भी मिल रहा है, ठीक है। तो जब ये दोनों चीज़ें इस आयरन ऑब्जेक्ट को मिल जाती है तो वो ऑक्सीडाइज हो जाता है, उसमें ऑक्सीडेशन रिएक्शन हो जाता है, जिसकी वजह से एक नया सब्सटेंस बनता है। तो आपको दिखाई देगा कि इस आयरन ऑब्जेक्ट के ऊपर एक, अ, ब्राउन कलर की कोटिंग आ जाएगी, रेडिश ब्राउन टाइप की कोटिंग आ जाएगी। वो कोटिंग होती है आयरन ऑक्साइड की। तो लेट्स सी द रिएक्शन। ये देखिए आप, ये आयरन वी हैव टेकन, ठीक है, इसमें ऑक्सीजन फ्रॉम दी एयर और वाटर भी फ्रॉम दी एयर, ये दोनों रिएक्ट करते हैं आयरन के साथ। तो यहाँ पे बनता है हमारे पास rust, that is iron oxide F E two O three.
अब ये जो Rusting है इसके लिए दो चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि उसको ऑक्सीजन मिले और वाटर मिले। इन दोनों में से कोई भी एक चीज़ अगर एबसेंट रहती है, कोई भी एक चीज़ ऐसी है जो कि उसको नहीं मिल पा रही है, तो this process will not at all take place. ठीक है, तो अगर हमको बचाना है अपने आयरन ऑब्जेक्ट्स को, मतलब उसको Rusting होने से प्रिवेंट करना है, तो हम क्या करें, कोई भी इन दोनों सब्सटेंसेस वाटर और ऑक्सीजन को हम उसको अगर ना दें तो Rusting होगी ही नहीं। तो हम कुछ इसमें प्रिकॉशंस ले सकते हैं। फॉर एग्जांपल, जो भी हमारा आयरन का ऑब्जेक्ट है, हम उसके ऊपर एक ऑयल की या कोई भी एक पेंट लेके उसके ऊपर पूरी एक कोटिंग कर दें, तो क्या होगा, ये paint will prevent the oxygen and water to reach the iron surface. तो जब आयरन को ऑक्सीजन और वाटर नहीं मिलेगा तो Rusting नहीं होगी। हम पेंट भी यूज़ कर सकते हैं, ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, ग्रीस होता है ये भी यूज़ कर सकते हैं। इन सब चीज़ों से Rusting नहीं लग पाती है। एक नेक्स्ट प्रोसेस होता है जिसको हम कहते हैं गैल्वनाइजेशन। गैल्वनाइजेशन में भी क्या होता है, जो भी आयरन का ऑब्जेक्ट है इसके ऊपर एक लेयर चढ़ा दी जाती है जिंक की। ठीक है, जिंक एक मेटल होता है। तो जब जिंक की इसके ऊपर लेयर चढ़ जाती है तो oxygen and water will not come into the contact of this iron object and therefore rusting will be prevented. तो दिस कोटिंग ऑफ जिंक या depositing a layer of zinc is known as galvanization. ठीक है, अब इस rusting of iron की वजह से कितना ज़्यादा लॉस होता है हम ये भी देखते हैं। जो शिप्स होते हैं, हम देखते हैं शिप्स को हम कमर्शियल पर्पज़ के लिए भी यूज़ करते हैं, तो शिप का थोड़ा पार्ट हमेशा वाटर में ही डिप रहता है, क्योंकि अब इसमें ये जो वाटर है इसमें सॉल्टी वाटर भी हो सकता है, जिसकी वजह से Rusting और ज़्यादा जल्दी हो जाएगा। तो हम देखते हैं यहाँ पे शिप में हर वक्त Rusting वाली प्रॉब्लम रहती ही है, इसलिए शिप में से कुछ पार्ट हर साल चेंज करना ही पड़ता है, मतलब उसका रिपेयर करना ही पड़ता है, क्योंकि इतना बड़ा सरफेस है, इसको हम हर वक्त ग्रीसिंग ऑयलिंग ये सब हर वक्त नहीं कर सकते हैं, क्योंकि शिप तो most of the time water में डिप्ड रहता है, है ना। तो इसीलिए इसका वो वाला पार्ट जहाँ पे Rusting हर वक्त लगती रहती है, तो उस पार्ट को कुछ कुछ टाइम के बाद रिपेयर करना पड़ता है। ठीक है, चलिए अब हम देखते हैं एक नया टॉपिक, दैट इज़ Crystallization. ये भी physical and chemical changes पर ही बेस्ड है, जो कि आप मुझे बताएंगे whether it is physical change या अ chemical change. तो हम देखते हैं हमारे पास, आ, सॉल्ट कहाँ से आता है। हमें पता है जो सी वाटर होता है, राइट, समुद्र का पानी होता है, उसमें बहुत सारे सॉल्ट्स होते हैं। तो जब हम उसमें से सॉल्ट को ऑब्टेन करते हैं तो क्या ये प्योर फॉर्म में होता है? नो, क्योंकि बहुत सारे सॉल्ट्स हैं, तो उसमें बहुत सारे सॉल्ट्स का मिक्सचर है। पहली बात, ये प्योर फॉर्म में भी नहीं होता है और ये अपना ओरिजिनल क्रिस्टल फॉर्म में भी नहीं होता है। तो हमारे पास अगर एक सॉल्ट है तो हम उसका क्रिस्टल कैसे बना सकते हैं, वही इस प्रोसेस में हम देखने जा रहे हैं। ठीक है, तो इस एक्टिविटी में हम देखिए क्या करते हैं। We will take some water वाटर में we will add sulphuric acid that is H two S O four और ये डाइल्यूट फॉर्म में लेंगे हम, ठीक है। सल्फ्यूरिक एसिड इसमें ऐड करने के बाद we will start heating it. जब हम इसको हीट करना स्टार्ट करेंगे then slowly slowly we will add copper sulphate powder to it. इसमें जैसे ही हम पाउडर डालना स्टार्ट करेंगे तो हम उसको कॉन्टीन्यूसली स्टर करते रहेंगे, मतलब उसको एक, with the help of a glass rod हम उसको स्टर मतलब हिलाते रहेंगे, ठीक है। अब हम इसको side by side copper sulphate का पाउडर ऐड भी कर रहे हैं और उसको स्टर भी कर रहे हैं। इसमें कॉपर सल्फेट पाउडर तब तक हमें ऐड करना है जब तक एक ऐसी सॉल्यूशन बन जाएगी जिसमें और आप नया कॉपर सल्फेट पाउडर ऐड ना कर पाए। ऐसे सॉल्यूशन को हम कहते हैं सैचुरेटेड सॉल्यूशन। अब जब ये बहुत अच्छे से गर्म हो चुका है और आप कॉपर सल्फेट नया उसमें नहीं ऐड कर सकते हैं, इसको हम छोड़ देंगे ऐसे ही and we will wait for some time. जैसे जैसे वो कूल होता रहेगा वी विल सी कि उसमें बहुत सुंदर क्रिस्टल्स के फॉर्मेशन हो रहे हैं। This process of formation of crystals from the pure substance is known as crystallization process. तो अब ये Physical change है या Chemical change है ये आप मुझे बताएंगे। तो चलिए आज ये चैप्टर हमारा कंप्लीट होता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स के साथ। तब तक bye bye, take care and thanks for watching.